इक्विटी गुरुकुल के आज के एपिसोड में हमारे साथ एक बहत खास मेहमान है मेहमान नहीं कोंगा बहत खास गुरु है जिहां ऐसे गुरु जिने जबरदस अनुभव है इन्वेस्मेंट्स का फंड मेनेजमेंट का 30 साल से ज्यादा लेकिन पढ़ाई भी जबरदस किय आई टी और आएम अब आप यह कहेंगी कि यह तो कॉंबिनेशन बड़ा जवर्दस था जहां एक और अच्छी पढ़ाई और दूसरे और एक बहतरी काम और वो भी ऐसा जो देश के सबसे प्रतिश्टित म्यूचल फंड के साथ किया हो तो फिर आज जो आपको अगले आद आपका एक्विटी गुर्खल में ज्यादा कुछ पूछते नहीं है सिर्फ हम यह जानते कि प्रशान जी ने जो तीस साल में किया है जो सीखा है बस हम वो तीस मिने कैसे समझ पाएं कैसे सीख पाएं तो मैं आपकी यात्र को यह दो तरीके से पूछूंगा एक एज इन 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 वेस्टर अपने क्या सिखा है दूसरा एज फंड मेननिजर आपने क्या सिखा है तो पहला अगर आप यह का हैं कि इनुष्टर के तोर पर बादार में आपकी सबसे बड़ी सीख सबसे बडे लर्निंग कया रही कि यह 30 साल में मैंने यह बड़ा चीज सीख एग बड़ा एक तरह से आसान है कि उसमें को काफी पेन सेने की शमता होनी चाहिए क्योंकि अधिक पैसा कब बनेगा कहीं पर जब हम कोई चीज बहुत सस्थी खरीदेंगे गैज और कोई भी चीज बहुत सस्ती कब मिलेगी हमको जब उसमें कोई परिशानी है कोई दिक्कत है और कोई उस को खरीदना नहीं चाहता है और इसी लिए शेर बजार में पैसा बनाना आसान भी है अगर हम पेन को सह सकते हैं और अगर हम लॉंग टम सोच सकते हैं और बहुत मुश्किल भी है क्योंकि अधिकतर लोगों के लिए वो करना असान है जो सब लोग कर रहे हैं और पुरे भीड स असान हम भी म 노 कोई नहीं खरीदने चाता है मेरी समझ कह Soros कि है कि यहाओ सबसाल सब्सक्रादा आज की कोई हरिदना नहीं चाहिए और वह शेयर गटी रहे है और ऐसे शेयर को लंगे और अगर वो मारी सर्च सही है कंपनी की समझ सही हैं तो एक दिन उसमें मैंने दिखा है कि बहुत अच्छा पैसा बनता है और ऐसे मैं आपको अभी के बजार की बात नहीं करके पहले के दो क्लियर एक्जामपल दे सकता हूँ 99-2000 में टेक्नोजी स्टॉक्स और फेर कंप्रीन्स के शेर सबसे अधा पॉपलर थे हर फंड में हर रिटेल इंवेस्टर के पॉटफोलियो में वो था और इन शेर्स को छोड़ के बाकी सभी बजार इतना सस्ता था जिसको की डेस्क्राइब करना भी मुश्किल है उस टाइम पे आप डिबिरेंट जील्स कंपनीज में पांच-दस परसेंट आइटी छोड़ के एक आम बात थी वो क्वेल्यू से नीचे बहुत सारे शेयर मिलते थे और जिसने वो आइटी छोड़ के ओल्ल एकनॉमी में कुछ भी लिया उसमें से दस में से आठ शेयर मेरे साब से पांच से पचास गुना हो गए अगले पांच साथ सार हो गए तो यह एक उधारन था कि जो बहुत पॉपलर था और जिसका पास का रिटर्ण बहुत जादा था उसमें आने वाले दस सालों में पैसा नहीं बना और बाकी सब में पैसा बना और कुछ ऐसा ही 2007 के आज पास द तो जए वहां पर पैसा खतम हो गया सौ रुपय का पैसा ऊए दस रह गया और यहांपर पैसा बहुत बना किकिन इसमें एक ही बात काई इसको बहुत से लोग कॉंट्रियर इन्वेस्टिंग कहते नहीं जर। है कि हमाने शहीure समझ होनी च kü number अगर हमारी सामद सही है, और जो हमारा कंक्लूजन है बिजनिस के बारे में, यदी वो मेज़ॉरिटी से अलग है, तो हम कह सकते हैं, कान्टरियन भी है. लेकिन खुद अपने आप में कान्टरियन होना ही सही नहीं है. तो जब आप इन्वेस्मेंट के बारे में सोचते हैं, तो फिर आप क्या देखते हैं? क्या आप कंपनी की ग्रोथ देखना ज्यादा पसंद करते हैं, या फिर वेल्यू? सबसे दाम पर मिले यह इसलिए ले लूँ या कम्पनी ग 125 अच्छी होने वाली इसले ले लो कुल दिविरां का इस वाले सबसे पहले चीज से हम की सबस्दाइबिलिए उक जया डिये बिजनेश इतनी शम्ता है इतने इसमें स्ट्रेंथ है कि ये आने वाले पांच-दस-बीस साल तक कम से कम खड़ा तो रहेगा तो पहला तो टेस्ट यह है अगर कोई कंपनी ये टेस्ट को पास नहीं करती तो मेरी समझ में उस शेयर में हमको किसी भाव पर इन्वेस्ट करने से पहले कई बार स सकती है कॉम्पेटिशन बढ़ सकता है लेकिन उसमें भी अगर ये सरवाइब करने की शम्ता रखती है तो कम से कम ये एक इन्वेस्टिबिल कंपनी है और उसके बाद हमको एक अनुमान लगाना है कि आने वाले समय में इसमें किस प्रकार की ग्रोथ आ सकती है और सबसे जर तो आज तक भी साल में ऐसा नहीं हुआ कि उन कंपनी का प्रॉफिट घटाओ उसमें लगातार ग्रोथ है लिकिन उसमें रिटर्न बहुत कमाया है ना के बरावरा है क्यों क्योंकि 99 में बजार का नुमान था जो ग्रोथ का नुमान था वो रियालिटी से बहुत ज्यादा जो एक्चुल ग्रोथ हाई वो कम थी तो बिजनस के ग्रोथ में और रिटर्न में एक बहुत अच्छा तालमेर है रिलेशन है लेकिन अगर बजार ने उस ग्रोथ को ओर एस्टिमेट कर लिया है तो ग्रोथ के बावजूद भी आपका रिटर्न कम हो सकता है और बहुत बार इसा भी देखा गया है कि बिजनस में ग्रोथ बहुत कम है लेकिन रिटर्न आपका बहुत ज़्यादा सकता है अगर बजार ने जो रियल ग्रोथ थी उसकी तुना में उसका एस्टिमेट और भी कम था तो अच्छा शेर महेंगे भाव में खरेद लें वो चलेगा या फिर थोड़ी क्वालिटी पर कॉम्प्रोमाइस करके अगर सस्ता मिल रहा है तो ले लिया जाए उसमें भी पैसे बन जाएंगे इसका सही जाब देना संभाव नहीं क्योंकि यह कंटिनुर स्केल जैसा है तो एक अच्छे बिजनस का जिसके आरो सी ज्यादा है जिसकी माइनमें एक्सपिरियन्स आपकी फील आपकी इंडस्टेंडिंग और थोड़ा लग पर भी निर्वर करता है लेकिन मैं फिर वही कहूंगा कि कोई भी बिजनस जो एक सस्टेनेवल बिजनस है जो सर्वाइब करेगा जो बजार में जो एकोनोमी में प्रॉफिट कमा सकता है आरो सी क इसको खरीदते हैं उस पे ज्यादा निर्वर करता है और इसी लिए आप देखेंगे कि जिसे पिछले चार साल में देखा जाए तो फार्मा कंपनी के शेर पचास से सतर परसेंट डाउन है जी बहुत सारी आटो मोबील कंपनी से उनके शेर भी काफी डाउन है क्यों इनकी करना है और अच्छे रिटर्ण कमाने के लिए अगर हम अच्छे बिजनस का ज्यादा दाम देंगे तो रिटर्ण आने की संभावना बहुत कब हो जाती है अच्छे एक चीज़ हो रह कि जिसे आपने एजन इन्वेस्टर तो अपनी लर्निंग्स पताई एज़ फंड मेंज जोब थोड़ा और मुश्किल होगा आसान नहीं क्योंकि वहां आपको दूसरों का पैसा मैनेज करना जवाब भी देना है और आज कल तो इतनी ट्रांसफरेंश ही कि हर मैंने हर तीन मैंने में सवाल पुछे जाते है तो फिर वहां पर आपने ये आपका जो 29-30 साल का अनु मैं तो मैं थोड़ा लेट जोइन किया था तो उन्होंने कहा कि इस बैच में अब तुम ले लास्ट आयो तो अब आप एकुटी रिसर्च करिए क्योंकि उस समय में 91 में आप बिलीव नहीं करेंगे एकुटी रिसर्च में कोई प्रफरेंस नहीं थी किसी लोग मर्चंट ब इसमें बहुत सारे लोग फंड मैंजर बननी की इच्छा रखते हैं लिकिन उनको इसमें कोई बुराई नहीं है लेकिन इसको सही डंग से समझ के ही एडिशियंद करना चाहिए और आज मैं देखता हूं कि मैं इस इंडस्ट्री में लगबग 30 साल से हूं तो मेरे साथ वाल जब फिल्म एक्टर्प होते हैं इनकी जैसी है एंड-ग्य है यह लंबे समय तक सक्सेस बहुत काम और ऐसमें फेलीर रेट बहुत जहादा है कि तो ओः मैं तो वह साहरे लोग क्रिक्टर बहुत बनना चाहते है कि संग में बन जाउंगे लेकिन ूसके एक सचिन के पीछे 90 या 99 लोग नहीं बन पाते हैं तो लाइफ में करियर में अगर हमकों को डिशियन लेना है तो एक आवरेज आउटकम को देखके लेना चाहिए और उसको जो एक आउटलायर आउटकम है उसको देखके नहीं लेना चाहिए तो मेरी सब जंगस्टर्स को यही रहा हो लेकिन आप क्योंकि फंड चलाते हैं किस तरह से आप यह डिसाइड करते कि अगर किसी एक शेर को मैंने सही वक्त पर खरीदा है तो मैंसे बेचूना क्योंकि कई बार पैसा जल्दी बन जाता है ज्यादा बन जाता है तो फिर वो ऐसा लगते कि निकल जाए तो यह हूल बाइन होल प्रती दिन का जो डेली का जो प्राइस है उसी को हमको अपनी कॉस्ट समझना चाहिए अच्छा मैंने शेयर आज शेयर का वह 100 रुपया है या तो मैंने उसको पचास में खरीदा या दोसों में खरीदा राइट एक में घाटा एक में फायदा है लेकिन जब मैं 100 रुपय करता हूं तो मुझे आज यही सोचना चाहिए कि मैं आज इसको सौ रुपय में खरीद रहा हूं अच्छा क्यों अगर वह सौ से डेड़ सो हो जाएगा अगर अनुमान है तो बले ही दोसों में खरीदा लेकिन अब तो हाथ में तो मेरे सौ ही रुपया है तो हर दिन का जो से वही अपनी कौस समझनी चाहिए और वहां से हमको फिर अगला दो तीन पांच साल तो हम लोग यही करते हैं मेरी यही कोशिच रहती है कि भाव मैंने सौर में खरीदा लेकिन पांटसों हो गया लेकिन फिर भी सोच रहों कि पांटसों में अच्छा इंवेस्मेंट है कि नहीं है और सौ में खरीदा और पचास हो गया तो हमें फिर यही सोचना है कि सौ में तो गलती हुई लेकिन आज मिलेंगे तो पचास तो आज पचास रुपे से यह अच्छा इंवेस्मेंट है कि नहीं तो इसी प्रकार से हमको अपनी हिस्टॉरिक कॉस्ट ऑफ इसे सिचेशन में क्या यह शेर आप जल्दी बेचने का मन हो जाता है कि समझे आपने सो में खरीदा था आज पांसो और आप तो आज पांसो के साब से सोच रहें कि यह पांसो में रखों या रखों और अगर महंगा लगे तो क्या फिर वो प्रोफिट वुकिंग भी यह बखती हैं तो और मैंने दोनों ही बेचती है तो फार्मा बेचेशन अहीं गया लेकिन फम सीजी कंपनी जहां से मैंने बेचा था वह था नहीं तो लेकिन लेकिन यह तो हमारा सभी की सोच अगे और हार ट्रेड के पिछे जब तक दो आदमी एक्वा अग तो दो मैं से एक ही जाएगा और लेकिन फिर मैं वही कहूंगा कि हमको वही सोचना है कि आज जो प्राइस है उसी को हमें कॉस्ट माना चाहिए क्योंकि मैं बेचूंगा तो मेरे को उतने ही पैसे मिलेंगे और उसी शेर को मैं कहीं और लगा होगा तो ऐसा भी हुआ है कि 100 का 500 हो गया और नहीं बेचा और अच्छा चला गया और कई बार ऐसा भी हुआ है कि बेचने के बाद शेर और पढ़ गया तो इसमें तो हमको यह डेली का स्ट्रगल है क्योंकि हम फ्यूचर के बारे में अनुमान लगाने की कोशिस कर रहे हैं इस बिजनेस में क्या पुटेंश तरीके से सामुई क्रूप से क्या सोचेगा सो इन्वेस्टर आके इस बिजनस को कैसे वैल्यू करेंगे इसको कहना भी मुश्किल है यूटिलिटी कंपनीज है आज से दस साल पहले लोग तीन से चार टाइम प्राइस टू बूप पे खरीगते थे और आज एक टाइम में ल एक कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दे पाना बहुत मुश्किल है जिसा आपने का कि सबसे पहले शेयर खरीदे के पहले में यह देखता हूं कि यह बिजनस दस पंदार बी साल चलेगा की नहीं तो बिजनस आपने देख लिया लेकिन बिजनस के अलावा किसी शेयर को खरीद और उसकी जो मैंग्मेंट है उनका क्या ट्रैक रिकॉर्ड है उनकी कैसी रेपूडेशन है उनके अफे ट्रीटमेंट ऑफ माइनरोटी शेयरोल्डर्स है कि नहीं तो यह मैं कहता हूं एक तरह से हाईजीन फैक्टर हो जाते हैं कि एक बेसिक कंडिशन है अगर एक बिजनस में हम इंवेस्ट कर सकते हैं और उसके बाद हमको यही अनुमान लगाना है कि इस बिजनस में आने वाले समय में इसके फ्यूचर ग्रोथ के बारे में हमारी क्या समझ है और उस ग्रोथ के रिलेशन में जो आज इसका प्राइस है वो कैसा है अच्छा डिसिजन तो आपको तो अपना कोल लेना है यह शेर मेरे पोर्फोलियो में नहीं रहेगा उसके पीछे क्या वजय होती है तो यह कि जो मेरा टार्गेट प्राइस था वह हमें लगा कि अब यह बाव ऐसा हा गया है कि जो मेरी बिजनस की समझ है इसमें ज्यादा रिटर्ण की गुंजाइश नहीं बची है नहीं बची है तो हम उसको बेच देंगे दूसरा यह होता है कि कुछ माहौल में एंवार्टमेंट में ऐसा चेंज आ गया जिससे उस बिजनस का फ्युचर आउटलुक चेंज हो गया कि यह से किसी के कमोरिटी के दाम बहुत गड़ गए या कोई नहीं टेक्नोजी आ गई या लोगों की हैबिट्स चेंज हो रही है जैसे प्रिंट मीडिया से लोग कहते हैं गलोबली आप देखिए तो रिडर्शिप कम हुई है तो वह एक बहुत बड़ा फैक्टर है बिजनस के फ्यूचर बहुत के बारे में तो कहीं एड़र्स अवलप्मेंट तो आप चेंज कर सकते हैं या हमें लगता है कि हमारी समझ गलत थी जो हमने पहले रिसर्च की थी वो पूरी नहीं थी उसमें कुछ कमी रह गई और जैसे हम आउंगोइंग स्टडी करते रहते हैं तो बालूपड़ा कि इसमें हमने चीज मिस कर गए और हमें समझ आया कि हमरा जो कि हमें लगता उसमें से काफी ज्यादा रिटर्न आने की बैतर होता है तो इसमें थोड़ा एक्सपोजर कम करके उसमें भी सुछ कर सकते हैं और एक फिफ्थ कंडिशन यह है कि हमने पॉटफोलियो में कोई शेर 3% लिया था वो बहुत अच्छा किया तो 8% हो गया तो ह इसमें थोड़ा रिस्क भी पॉटफोलियो मेरे को 8% में रिस्क ज्यादा लगता है तो उसको हम रिस्क मैनेज करने के लिए भी उसमें एक्सपोजर कम कर सकते हैं अच्छा जो शो देख रहे हैं और आम शूर कि हजारों लाखों ऐसे इन्वेस्टर्स भी हैं जो आपके फ आधियर बजार यग ऐसे चीज है जिसको कि देख के बहुत सरे लोंसित गोंते हैं और सबको लगता है कि इसमें पैसा बनाना बहुत असान है क्यों कि सब को हिस्टार petits धाय सँरिक देखी यिए सौगा 302 दोसो हो गया तब तक हमको डिरेक्ट इंवेस्मेंट से दूर लगाना चाहिए और हमको F&O या बोरो करके पैसा शेर बजार में कभी भी नहीं लगाना चाहिए क्योंकि वो एक प्रकार से स्पेकुलेशन है और उसमें बहुत लौसाने की सभाव रहे हैं तो मेरे क्याल से कोई भी आदमी अगर थोड़ी ठीक से सेविंग और इन्वेस्ट करते हैं तो ओर टाइम एक बहुत अच्छा सोर्स ऑफ वेल्थ क्रेशन और रिटर्ण्स हमारा बंता है और इसके बारे में मेरी लोगों को एक ही राय है कि जो भी उनकी वेल्थ है जो भी उनकी सेविंग है उसके दो हिस्ते करिया अच्छा एक है वो जिस पे हम कहते हैं कि यह पैसे मेरे को पांथ से दस साल के लिए नहीं चाहिए ठीक है और इस पैसे पे अगर पांथ दस पंदरा बीस परसेंट घट भी गया टेंपरेरी तो मैं रात को आराम से सो सकता है इतने लोग टेंपरेरी लॉस को मैं इमोशनली फिनांशली बरदास्ट कर सकते हैं तो वह हिस्सा हमारी सेविंग या वेल्ट का रिस्क कैपिटल है और उसको हमको दो तीन चार अच्छे डवर्जिफाइड मल्टी कैप या लार्ज कैप फंट्स में इन्वेस्ट करके पेशेंट रहें एक बर आपने ऐसे टेलोकेशन कर लिया तीन फ मेरे को इस पैसे की जरुद पढ़ सकती है वो पैसा हमको फिक्स इंकम में इन्वेस्ट करना चाहिए फिक्स इंकम में बैंक्स में हम इन्वेस्ट कर सकते हैं वहाँ पे हमको प्रामिस्ट रिटर्ण मिलता है उसमें कोई रिस्क नहीं है और हम फिक्स इंकम म्यूचल फंड भी देख सकते हैं उसमें बैंक डिपोजेट की मुताबिक रिस्क ज्यादा है लेकिन उसमें टैक्स ब्रेक्स की वज़े से कभी-कभी थोड़ा रिटर्ण भी ज्यादा आता है और उसमें लिकुरिटी हमारी बहुत ज्यादा रहती है तो मुझे लगता है इस प्रकार से अग आपके फंड का रिटर्ण दूसरे फंड से दो परसंट कम भी रह गया कोई बात नहीं लेकिन वह फिक्स इंकम से 4-6 परसंट ज्यादा है तो उससे अगर आप 4-6 परसंट एक्स्ट्रा कमाते हैं और जब तक आप बेजेंगे नहीं तब तक टैक्स भी नहीं देना है तो आ अगर आपको समझ में आए तो आप करें ना समझ में तो बैतर है mutual funds और दूसरा यह कि दर है ना गबरा है ना उपर नीचे तो होगा लेकिन लॉंग टम में दस बीस और तीस साल का वियू लेकर चलेंगे तो आप पेसा बनाएंगे जो कुछ सी काम ने प्रशान जी से वो य दालने के लिए और मैं उम्मीद करता हूं कि हमारे दर्शेक आपके तीस सालों के इस फंड मेंजमेंट के आज बड़े लापानमीत होंगे तो बहुत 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 शुक्री आपका तो आज की एक्विटी गुर्कुल में इतना ही बने रही है हमारे साथ जी बिल्स पर न